Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन 14। तो यार है swimming pool is 250 metre long. तो ये जो swimming pool है वो 250 मीटर लॉन्ग है, तो हम यहाँ पर यूज कर लेते हैं। तो ये हो जाएगा 250 मीटर लॉन्ग। तो ये जो लंबाई है वो है 250 मीटर एंड 130 मीटर वाइड। तो ये जो वाइडनेस है वो है 130 मीटर, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक। अब ये पूछ रहा है कि 3250 cubic meters of water is pumped into it. तो इसके अंदर जो है हम वाटर जो है क्या कर रहे हैं, पंप कर रहे हैं, ठीक है। तो वाटर जब पंप कर रहे हैं तो कितना पंप कर रहे हैं ये दे दिया है कि जो वाटर पंप किया जा रहा है वो है 3250 मीटर क्यूब। तो इतना वॉल्यूम ऑफ वाटर जो इसमें पंप कर दिया गया। पंप करेंगे तो इसका लेवल राइज होगा, है कि नहीं। तो इसका जो लेवल राइज होगा, मान लीजिए कि वो यहाँ तक लेवल राइज होता है, ठीक है। तो मान लीजिए कि यहाँ से यहाँ तक लेवल जो है राइज हो गया। तो ये जो लेवल राइज हो जाएगा तो इसमें वाटर जो है फिलअप हो जाएगा, राइट। तो यही पूछ रहा है कि ये जितना लेवल राइज होगा वो कितना लेवल राइज होगा, यही पूछ रहा है, कितना हाइट होगी इस लेवल राइज का। मतलब यहाँ पर क्या पूछ रहा है एक्चुअली, एक्चुअली ये पूछ रहा है कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक ये जो लेवल राइज हो रहा है ये what will be this, ठीक है, ये क्या होगा। तो इसको हम लेवल जितना राइज हो रहा है इसमें वाटर का वो हम निकाल सकते हैं, क्योंकि जो वाटर जितना लेवल राइज हो रहा है वो राइज होने के कारण जो वॉल्यूम बना है यहाँ पर क्यूबाइडल शेप का, उसका जो वॉल्यूम होगा वाटर का उस swimming pool के अंदर वो उतना ही होगा जितना उसमें पंप किया गया था, है कि नहीं। अब पंप कितना किया गया था, इतना पंप कर दिया गया था, तो इस इस वॉल्यूम के बराबर ही तो होगा उसका वॉल्यूम जो पूल के अंदर है। तो यही कॉन्सेप्ट का यूज करके हम सॉल्व कर लेंगे। तो चलिए सॉल्व करते हैं सॉल्यूशन। तो हम यह पहले मान लेंगे कि let let the rise in the level of water water be h metre, right. तो मान लीजिए कि लेवल राइज जो है वो h metre हो रहा है, ठीक है। तब क्या होगा, सिंस हम जानते हैं क्या है वॉल्यूम ऑफ swimming pool, या फिर ऐसे लिखें volume of water in the swimming pool, volume of water in the swimming pool is equal to कितना होगा, ये 3200 जो दिया हुआ है 3250 मीटर क्यूब, ठीक है, इसी के बराबर होगा। तो जो वॉल्यूम राइज हुआ, ये जो क्यूबाइडल शेप का बना हुआ है, इसका वॉल्यूम निकाल सकते हैं कैसे, लेंथ ब्रेथ इंटू हाइट। तो हाइट हमने एच माना है, तो लेंथ ब्रेथ इंटू हाइट, तो लेंथ कितना हो जाएगा, length into breadth into height, यही हो जाएगा, इक्वल टू हो जाएगा 3250 मीटर क्यूब। एक बार ध्यान रखिएगा, यहाँ पे मीटर क्यूब में दिया हुआ है और यह भी, यह भी मीटर क्यूब में सारा दिया हुआ है, तो हम मीटर में ही निकाल लेते हैं सब कुछ, ठीक है। तो लेंथ कितना दिया दिया यहाँ पर देखिए, ये लेंथ है आपका 250 मीटर, लिख लीजिए 250 मीटर इंटू ये ब्रेथ क्या है 130 मीटर, ये है 130 मीटर इंटू हाइट, ये हाइट हमने माना है कि ये एच मीटर का है, तो इक्वल टू हो जाएगा three three thousand two hundred fifty. अभी यूनिट हम हटा देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एच निकालना हमें है, तो एच निकालना है तो 250 से और वन, वन थर्टी से क्या करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा। तो ये हो जाएगा 3250 में डिवाइड कर देंगे 250 इंटू वन हंड्रेड थर्टी से, ठीक है। अब क्या होगा, ये जीरो जीरो कैंसिल हो जाएगा, थर्टीन से घटाइए, थर्टीन में जा थर्टीन और ये थर्टीन टू जा ट्वेंटी सिक्स और फोर बचा सिक्स बचा सिक्सटी फाइव, थर्टीन फाइव जा सिक्सटी फाइव होता है, ये हो गया। अब ट्वेंटी फाइव से ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव और ये कटेगा तो मिल जाएगा टेन, मीन्स मिल गया हमें वन अपॉइंट टेन मीटर। और इसी को आप लिख सकते हो जीरो पॉइंट वन मीटर, या फिर आप क्या कर सकते हो, इसको सेंटीमीटर में यदि कन्वर्ट करोगे तो zero point one into hundred करना पड़ेगा और ये कम, ये आ जाएगा टेन सेंटीमीटर के बराबर। या तो ये आंसर लिखो या फिर ये आंसर लिखो, दोनों करेक्ट है, ओके। तो this is your answer. Means आप लिख सकते हो कि hence level in the rise of water is zero point one metre. Okay, thank you so much for watching, bye.